Hello friends, आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूँ FIITJEE का सैंपल पेपर। एंड दोस्तों जो ये सैंपल पेपर है वो है FTRE के लिए, मतलब FIITJEE Talent Reward Exam 2021 के लिए दोस्तों। तो दोस्तों सबसे लेटेस्ट FIITJEE का सैंपल पेपर आप लोग के सामने। एंड दोस्तों ये जो सैंपल पेपर है क्लास 11th पेपर 1 के लिए है। पेपर 2 भी दोस्तों क्लास का होता है एंड उसका भी वीडियो बहुत ही जल्द आने वाला है। और अगर आपको पेपर 2 का वीडियो चाहिए दोस्तों तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक ले सकते हैं। एंड अब बात कर लेते हैं इस सैंपल पेपर का जो कि है क्लास 11th पेपर 1। तो दोस्तों सबसे पहले तो हमारा यहाँ पर टाइमिंग दिया गया है, टाइमिंग 3 आवर्स है। एंड जो दोस्तों मैक्सिमम मार्क्स है यहाँ पर देख सकते हैं 234 है। तो सबसे पहले तो दोस्तों इंस्ट्रक्शन दिया गया है। इंस्ट्रक्शन में जो आपका दोस्तों सबसे पहले इंस्ट्रक्शन में दिया गया है कि जो आपका क्वेश्चन पेपर है मतलब सैंपल पेपर, वो दोस्तों 3 सेक्शंस में डिवाइड किए गए हैं, section 1, section 2 and section 3। First section में आप लोग का आएगा रीजनिंग, सेकंड सेक्शन में physics, chemistry, mathematics and third section में भी दोस्तों फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथमेटिक्स आएगा। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं जो आपका थर्ड सेक्शन है ये निगेटिव मार्किंग वाला है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर आप लोग को बहुत ही केयरफुल होना होगा सेक्शन थर्ड में। एंड यहाँ पर आप लोग एक बात नोटिस किए होंगे कि यहाँ पर कोई भी बायोलॉजी का पार्ट नहीं है। सब्जेक्ट लिस्ट में दोस्तों देख सकते हैं reasoning, physics, chemistry and mathematics है सिर्फ, यहाँ पर बायोलॉजी नहीं है। क्योंकि दोस्तों जो आपका FIITJEE है ये केवल और केवल आईआईटी कराता है, इंजीनियरिंग कराता है, कोई भी मेडिकल वाला मतलब नॉन बायो इंस्टीट्यूट है। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं टोटल 90 क्वेश्चन इस सैंपल पेपर में है। एंड अब बात कर लेते हैं हम लोग फर्स्ट सेक्शन का, जिसका रिकमेंडेड टाइमिंग 60 मिनट्स रखा गया है। एंड सबसे पहले तो दोस्तों आप लोग के सामने फर्स्ट सेक्शन में है तो total 30 reason, reasoning questions. And आप लोग के स्क्रीन पर फर्स्ट क्वेश्चन, थर्ड, फर्स्ट से लेकर दोस्तों टोटल 4 क्वेश्चन आप लोग के स्क्रीन पर सबसे पहले रीजनिंग से सेक्शन 1 का है दोस्तों। एंड मैं यहाँ पर एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले सकें एंड स्क्रीनशॉट ले लें और इसको दोस्तों बनाने का प्लीज़ प्रयास करें, क्योंकि मैं इसी वीडियो के लास्ट में आंसर की भी दे दूंगा, सो डैट आप लोग अपना आंसर मिला सके ओरिजिनल ऑफिशियल आंसर की से। एंड यहाँ पर आप लोग के सामने question number 5, 6, 7 and 8।
I hope दोस्तों आप लोगों ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। एंड uh, आप लोग के अब स्क्रीन पर question number nine, ten, eleven, twelve and thirteen, question number fourteen, fifteen, sixteen, seventeen and eighteen. दोस्तों यहाँ पर रीजनिंग से कोई भी स्पेसिफिक सिलेबस नहीं रहता है। यहाँ पर verbal as well as non verbal दोनों टाइप का क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। एंड अब आप लोग के सामने question number nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three and twenty four. इसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं डायरेक्शन दिया गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू से लेकर ट्वेंटी थ्री तक के लिए। एंड इसके बाद question number twenty five and twenty six. Just इसके नीचे डायरेक्शन दिया गया है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन से लेकर ट्वेंटी एट तक के लिए। एंड जस्ट इस डायरेक्शन के नीचे ही question number twenty seven and twenty eight भी दिया गया है। यहाँ पर दोस्तों डायरेक्शन दिया गया है question number twenty nine and thirty के लिए। एंड यहाँ पर आप लोग के नीचे question number twenty nine and thirty. Second section दोस्तों यहाँ से हमारा स्टार्ट होता है, जिसका recommended timing more than one hours है, मतलब नाइन्टी मिनट्स। एंड यहाँ पर पार्ट ए में है दोस्तों फिजिक्स, जिसके under total fourteen multiple choice questions आप लोग से पूछे गए हैं। तो question number thirty one, thirty two and thirty three आप लोग के सामने। Question number thirty four, thirty five, thirty six and thirty seven. दोस्तों यहाँ पर आप लोग के सामने question number twenty, thirty eight, thirty nine, forty and forty one, forty two, forty three and forty four. यहाँ पर दोस्तों आप लोग के सामने स्क्रीन पर पार्ट बी में है केमिस्ट्री एंड जिसके under total fourteen multiple choice questions, question number forty five, forty six, forty seven, forty eight and forty nine.
I hope दोस्तों आप लोगों ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। एंड अब आगे question number 50, 51, 52, 53 and 54। यहाँ पर आप लोग 55 भी दोस्तों देख सकते हैं। और एक बात दोस्तों, अगर आप इस सैंपल पेपर को गूगल करेंगे, मतलब FTRE 2021 sample paper search करेंगे गूगल पर, तो आपका तो वेबसाइट खुलेगा एंड पीडीएफ डाउनलोड भी होगा, लेकिन दोस्तों पीडीएफ ओपन नहीं होगा। सेम इशू मेरे साथ भी हो रहा था, लेकिन मैं दोस्तों आप लोग के लिए स्पेशली FIITJEE से ये सैंपल पेपर पर्सनली मैं मांगा हूँ एंड उसके बाद आप लोग के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि आप लोग का हेल्प हो सके। एंड यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 56 आप लोग के स्क्रीन पर, 57 एंड 58। पार्ट सी में है दोस्तों हमारा मैथमेटिक्स एंड यहाँ भी टोटल 14 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो आप लोग के सामने क्वेश्चन नंबर 59, 60 एंड 61। I hope दोस्तों आप लोग ने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। एंड इसके बाद आप लोग के स्क्रीन पर question number 62, 63, 64, 65, 66 and 67। Question number 68, 69, 70, 71 and 72। तो दोस्तों हमारा अब यहाँ पर सेकंड सेक्शन जो था यहाँ पर ख़त्म होता है and finally last section that is section third start होता है, जिसका recommended timing half an hour है, मतलब 30 मिनट्स। एंड पार्ट ए में है यहाँ पर हमारे लिए फिजिक्स, जिसके under total 6 multiple choice questions. तो आप लोग के सामने दोस्तों question number 73, 74 and 75, 76, 77 and 78। Part B में है दोस्तों केमिस्ट्री एंड यहाँ भी टोटल 6 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। तो आप लोग के सामने क्वेश्चन नंबर 79, 80, 81, 82, 83 एंड 84 दोस्तों।
एंड दोस्तों यहाँ पर सैंपल पेपर में आप लोग को देख सकते हैं स्पेस फॉर रफ वर्किंग दिया गया है, मतलब आप लोग को कोई भी एग्जामिनेशन हॉल में एक्स्ट्रा सीट प्रोवाइड नहीं किया जाएगा और ना ही आप लोग एक्स्ट्रा सीट घर से ले जा सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सफिशियंट स्पेस दे दिया गया है। एंड मान लीजिए यहाँ पर आपका स्पेस कम भी पड़ रहा है तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर इसके प्रीवियस पेज पर स्पेस बहुत सारा है, तो मिला जुला कर सफिशियंट स्पेस मिल जाता है। एंड पार्ट सी में है दोस्तों हमारा मैथमेटिक्स, यहाँ भी टोटल सिक्स मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, तो question number 85, 86, 87, 88, 89 and दोस्तों लास्ट क्वेश्चन 90। तो हमारा यहाँ पर फाइनली सैंपल पेपर कंप्लीट होता है। एंड अब बात आता है इसके आंसर की का, तो आप लोग के सामने दोस्तों FIITJEE sample paper, FIITJEE talent reward examination 2021 का sample paper for class 11th paper 1। तो आप लोग के सामने दोस्तों सबसे पहले 1 से लेकर 45 तक के आंसर की एंड इसके बाद 45 से लेकर 90 तक के आंसर की आप लोग के स्क्रीन पर। अगर आप लोग चाहें दोस्तों तो मैं एक ही पेज पर दिखाना चाहूँगा एंड आप लोग देख सकते हैं। अब ये हो गया टोटल 1 से लेकर 90 तक के सभी क्वेश्चंस का आंसर की। एंड फाइनली यहाँ पर हमारा sample paper along with answer key complete होता है फॉर क्लास 11th पेपर 1। तो दोस्तों पेपर 2 भी बहुत जल्द आने वाला है और अगर आप चाहें तो हमारा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं for paper 2। And finally thanks for watching this video and best of luck for your exam.